तो गाईस ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंट्रेस्टिंग होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ एक ही एरफोन में कैसे दो सौंग प्ले कर सकते हो कभी न कभी ऐसा जरूर हुआ होगा कि आप अपने फोन में कोई भी सौंग प्ले करते हो और आपको फ्रेंड होता है उसे वो प्ले कर सकते हो अगर आपके पास एक ही एरफोन होता है तो अब दूसरे में दूसरा प्ले होनवाला है तो अगर आपके पास एक ही हो आपको परसके हैं इसमें आपको सबसे पहले अपने अपली वाध ens सुन सकते हैं और आप को देखेगा तो एगेuba कर करने के लिएकRIS को देखेगा जो भी परमशन सा तो यहाँ पे आप दो सॉंग एक ही टाइम पे प्ले कर सकते हैं, तो चाहिए देखते हैं कि अप कैसे यूज हो किया जाएगा, तो यहाँ पे आपको नीचे सिंगल प्ले का ओप्सन मिलता है, यहाँ पे आप किलिक करेंगे तो उपर वाला जो भी सॉंग है वो उसके बाद एक टाइम में एक ही सॉंग प्ले कर सकते हैं, फिर यहाँ से अगर आपको स्प्लेट करना है तो बगल में फिर से आप सम दिख जाता है, उस पे किलिक करेंगे तो दोनों आ जाएगा, फिर उसके बाद आपको साइड में यहाँ पे नीचे वाले की मिल जाएगा, जो भी आ प्ले करना चाहते हैं, यहाँ से प्ले कर सकते हैं, इसमें आपको सारे सॉंग में मिलने वाले हैं, बस आपको डाटा आन होना चाहिए, आपके फोन गा, तो चलिए देखते हैं इसमें कैसे सॉंग प्ले कर सकते हैं, उपर आप जहाँ पे एक सॉंग का नेम लिखा है, वहा यहां देखोगे चलने लगा तो भी मैं इसको stop कर दिया हूँ तो चलिए गाइस देखते हैं दो संग एक ही time पर प्ले करता है या नहीं तो गाइस चलिए भी हम ऊपर वाला संग बजने लगा है तो और नीचे वाला संग ले करते हैं और अब दोनों को एक साथ बजा के टेस्ट करते हैं कि यह चलता है दोनों एक साथ सौंग जाने हम तो चलिए प्ले करते हैं तो आइस यह बहुत ही ज़्यादा कमाल का प्लिकेशन है अगर आप कोई भी म्यूजिक प्लेयर अपने फोन में यूज करते हो तो उसमें बस आपको सिंगल प्ले का उप्षन ही दिखता है पर इसमें आपको डबल प्ले का उप्षन भी मिल जाता है यहाँ पे आप दो डाउनलोड भी करने की जरूरत नहीं है यहाँ पे आपको सारे सौंग फिरी में एबलेबल हैं बस उसे आपको ऑनलाइन प्ले कर देना है जो भी सौंग आप सुनना चाहते हो और कोई भी म्यूजिक लेयर में ऐसा आप्सन नहीं है कि आप बिना डाउनलोड की कोई कोई भ है पिकार देना